तो इस वीडियो में हम बात करेंगे aligarh muslim university के दाखिले के बारे में। दाखिले के बारे में न्यूज़ भी छपी है अमर उजाला में, जो कि काफ़ी कंफ्यूजिंग है, बहुत लोगों का डाउट्स है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ aligarh muslim university में ऑफिशियल वेबसाइट पे क्या ऑफिशियल अपडेट है, इसके बारे में जानकारी देंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं ऑफिशियल अपडेट की आंसर की आ गया है कि इसका सिक्स और नाइन्थ का। तो आंसर की देखने के लिए आपको इससे लिंक पे क्लिक करना होगा। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको ये आंसर की नाइन्थ का यहाँ मिल जाएगा, यहाँ सिक्स मिल जाएगा। तो आंसर की एकदम फटाफट तैयार हो गया है, जल्दी से जल्दी आंसर की आप ज़रूर देख लें ऑफिशियल। और जिसको चैलेंज करना है उसको चैलेंज करने के ऑप्शन भी मिल गए हैं। तो चैलेंज करने के लिए आंसर की जो है वो यहाँ पे है, click here for challenge answer key for class ninth and six. अब बात कर लेते हैं अमर उजाला के बारे में। तो क्लास इलेवेंथ के बारे में भी है कि 9 जून को होगा, इसके बारे में क्या इंडो इस्लामिक से हटाए गए हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले हम लोग देख लेते हैं आज की सुर्खियां। आज की सुर्खियां यह है कि 10,961 में से 9,436 ने दी है क्लास सिक्स की प्रवेश परीक्षा, यानी इस बार का स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा रहा है। कोरोना के बाद मतलब aligarh muslim university में बहुत ही ज़बरदस्त कंपटीशन हो रहा है। तो 20 केंद्रों पर हुआ था एग्जाम, 9434 ने दी है क्लास सिक्स की परीक्षा। इसके मतलब है नाइन्थ क्लास की भी एकदम बिल्कुल वाट लगने वाली है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। तो कहने का मतलब यह है कि एएमयू ने 20 केंद्रों पर प्रवेश परीक्षा के शाम 4 से 6 बजे तक हुई। परीक्षा देने के लिए आगरा, बरेली, बिजनौर, संभल, मेरठ, सहारनपुर, बागपत, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर, कासगंज, हाथरस, फिरोजाबाद, प्रयागराज, कानपुर, लखनऊ, गाजीपुर, आजमगढ़, मऊ सहित अन्य जिलों और राज्यों से अभ्यर्थी आए थे। ठीक है, इनका तो एग्जामिनेशन हो गया। अब उम्मीद के बोल, प्रश्न पत्र अच्छा आया था, प्रश्न सरल थे, हल करने में कोई कठिनाई नहीं हुई। उर्वशी जो कि जोधपुर के रहने वाली, जिस तरह की तैयारी थी वैसे ही प्रश्न आए थे, परीक्षा में सफल हो जाएंगे। अगम्य सारस्वत सासरोल, सवाल आसान थे, परीक्षा में सभी सवालों को हल कर दिया गया है, अब नतीजे का इंतजार है, मसीरा ने बोला है प्रयागराज से। कुछ सवाल मुश्किल थे लेकिन उसे हल कर लिया, उम्मीद है कि नतीजा अच्छा रहेगा। अल अलजिया मरहाड़ा। तो कहने का मतलब है कि इस बार कंपटीशन टफ होने वाले हैं क्योंकि बच्चे ज़्यादा एग्जाम दिए हैं क्लास सिक्स के। अब बात कर लेते हैं इलेवेंथ की बात, जो कि 9 जून को होने वाले थे। इसमें इंडो इस्लामिक कल्चर से शरिया के सवाल हटाए गए हैं। अब इसका पूरा डिटेल पढ़ लेते हैं तो आपको ए टू जेड पता चल जाएगा। एएमयू में क्लास इलेवेंथ में प्रवेश परीक्षा 9 जून को होगी। प्रवेश में आने वाले इंडो इस्लामिक के शरिया के सवालों को हटा दिया गया है। इससे यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे पढ़ रहे छात्रों को गुस्सा है। उन्होंने कहा कि एएमयू इंतजामिया को ऐसा नहीं करना चाहिए था, यानी एएमयू के एडमिनिस्ट्रेशन को ऐसा नहीं करना चाहिए था। कैसा करना चाहिए था? 9 जून को क्लास इलेवन विज्ञान, वाणिज्य, मानविकी यानी ह्यूमैनिटीज़, कॉमर्स एंड साइंस की प्रवेश परीक्षा होगी। 100 अंक के प्रवेश परीक्षा होती है, इसमें 10 अंक के सवाल इंडो इस्लामिक कल्चर से आएंगे। इसमें 3 सवाल अकीदा, इबादत, रसूल का व्यक्ति और कुरान हदीस संबंधी आते थे, इस बार नहीं आएंगे। इन सवालों के जगह मुगल से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे, यानी इनको हटा के मुगल काल से संबंधित यानी हिस्ट्री के सवाल पूछे जाएंगे। अब अकीदा, इबादत, रसूल के नहीं पूछे जाएंगे। छात्र मोहम्मद ग्यासुद्दीन ने कहा कि एक तरफ से मुस्लिम के अस्तित्व को खत्म कर रहे हैं तो दूसरी बार अल्पसंख्यक दर्जा को लेकर उच्चतम न्यायालय में लड़ाई लड़ रहे हैं, उर्दू को किनार किनारे लगा रहे हैं। छात्र मोहम्मद यासीन ने कहा कि कुलपति ने शरीयत का भाग हटा दिया है, जिसकी निंदा हम लोग करते हैं। इस संबंध में परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर प्रोफेसर मुजीबुल्लाह जुबैरी ने बताया कि इंडो इस्लामिक से अकीदा, इबादत, रसूल के व्यक्तित्व और कुरान हदीस संबंधी सवाल पूछे जाते थे, लेकिन कुछ शिक्षकों और विशेषज्ञों ने अपनी राय दी थी कि सवाल को दोबारा देखने की ज़रूरत है। यह बात एकेडमिक काउंसिल में आई थी। इसके बाद कमेटी बनाई गई थी। कमेटी ने अपने सिफारिशें दी हैं, रिकमेंडेशन दी है, उसे लागू कर दिया गया है। अगर यह मुद्दा या कोई उनके सामने लाता है तो फिर यूनिवर्सिटी इसे दोबारा गौर करेगी। जो फैसले हुए हैं उनमें फेरबदल हो सकते हैं, उसके बारे में सोचा जाएगा। उन्होंने कहा कि इस्लामिक इस्लाम यूनिवर्सिटी में वाबस्ता है, यूनिवर्सिटी के नाम मुस्लिम है, ऐसे ही नहीं कि इस्लाम की यूनिवर्सिटी को दूर रखने की बात है। तो कहने का मतलब है कि आप लोग तैयार हो जाइए कि जो भी अपडेटेड सिलेबस है उसको तैयारी करिए। जितना तैयारी कीजिएगा उतना ज़्यादा चांस है सिलेक्शन में। जो भी न्यूज़ आते रहेंगे आपके एडमिशन के लिए वो शेयर तो होती रहेंगी। आंसर की भी आ गया है, आप लोग अपना मैच कर लेंगे फटाफट और comment करके बताइएगा कि आपका एग्जाम्स कैसा चल रहा है, जा रहा है और कितनी तैयारी हो चुकी है। comment बॉक्स में आपकी अपने मन की राय ज़रूर बताइएगा, किस टाइप के वीडियो देखना चाहते हैं उस पर बताइएगा, हम कैसे आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बनाएं उसके बारे में भी सुझाव दे सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसी यूजफुल वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय AMU।